हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। अभी दोस्तों आप देख सकते हैं नॉट अवेलेबल की आपको problem देखने को मिल रही है और दोस्तों ऊपर भी आप देखोगे कि मैं कौन सी व्हाट्सअप का यूज़ कर रहा हूं। अब दोस्तों यहां पर आपने ये भी चीज़ देख लेनी है। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज की वीडियो के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी problem के बारे में जो कि whatsapp status लगाने के दौरान हमें देखने को मिल रही है। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा ताकि आप इस problem को ईजिली सॉल्व कर पाएं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर यह भी चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि आपको ये किस व्हाट्सएप के ऊपर आपको ये problem देखने को मिलती है। ऊपर देख सकते हो कौन से व्हाट्सएप का नाम लिखा हुआ जीपी व्हाट्सएप, और नीचे दोस्तों अगर देखोगे not available. अब यहाँ पर दोस्तों नीचे आपको और छोटा लफ्जों में ये नीचे लिखा हुआ है कि adding your status is not available on this device, यानी कि इस डिवाइस के ऊपर वो स्टेटस अवेलेबल नहीं है। उसके बाद use your primary phone to add your status, वो कह रहे हैं कि प्राइमरी फ़ोन का यूज़ करें। और इसके बाद यहाँ पर बताऊं कि और भी आपको इस जगह पर problem देखने को मिलती है कि आप अपने ओरिजिनल व्हाट्सअप में यानी कि whatsapp status को लगाएं। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि ये क्यों आता है और किस लिए आता है। ये ज़्यादातर दोस्तों आपको जो है वो अनऑफिशियल व्हाट्सअप के ऊपर भी आ रहा है और यहाँ पर व्हाट्सअप वेब के ऊपर भी आ रहा है, और अगर देखा जाए तो ये व्हाट्सअप के ऊपर आपको ये problem नहीं देखने को मिल रही है। अब मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि आपने डायरेक्टली करना क्या है। अब यहाँ पर दोस्तों मैं चलता हूँ बैक। यहाँ पर दोस्तों एक और यहाँ पर जो है आप लोग problem यहाँ पर देखोगे कि not available की मुझे problem देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर वो सेम ही आपको जो है प्रॉब्लम्स का बताया जा रहा है। लेकिन एक चीज़ और भी है कि यहाँ पर अगर आप कोई भी और व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हो, आप चाहते हो कि उसके ऊपर ये problem ना आए, तो फिर दोस्तों आपने करना क्या होगा, प्ले स्टोर में आपने सबसे पहले तो चले जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है व्हाट्सअप। और जैसे व्हाट्सअप को आप सर्च करोगे दोस्तों यहाँ पर आपको एक अपडेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपने इसको अपडेट कर लेना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ सेकंड यहाँ पर वेट कर लेना ताकि ये जो है वो अपडेट इजीली हो जाए। अब यहाँ पर दोस्तों मैं एक चीज़ और भी आपको बताता चलूँ कि कुछ लोग जो है वो अनऑफिशियल मतलब व्हाट्सअप को यूज़ कर रहे हैं, तो भाई उसके ऊपर ये आपको problem देखने को मिलेगी ही। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आप व्हाट्सअप के ऊपर ये स्टेटस लगाओगे तो आपको कोई problem नहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि वो अनऑफिशियल ऐप है, व्हाट्सअप है, जिसका आप यूज़ करते हो और जिसके बाद फिर आपको प्रॉब्लम्स का सामना भी करना पड़ता है। और आपको पता ही होगा कि आपको अनऑफिशियल व्हाट्सअप के ऊपर अब बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही है, जैसा कि लॉगिन नहीं हो रहा, लॉग आउट हो रहा है, या बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स अब धूम मची पड़ी है। लेकिन मुझे लग रहा है कि अब ये व्हाट्सअप वगैरह जो है वो दूसरी जो भी थी अनऑफिशियल वो सारी की सारी बैन होने वाली हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर यह भी चीज़ मैं आपको कन्फर्म करता चलूँ कि अगर दोस्तों आप लोग व्हाट्सअप के ऊपर भी ये problem आपको देखने को मिले तो फिर दोस्तों आपने प्ले स्टोर से इसको व्हाट्सअप को अनइंस्टॉल करके दोबारा से इंस्टॉल कर लेना है और दोस्तों ये problem आपकी ईजिली सॉल्व हो जाएगी। और यहाँ पर दोस्तों लोगों ने आपको बहुत सारे ऐसे तरीके बताए होंगे और कोई भी ऐसा तरीका नहीं है जिससे दोस्तों आप सॉल्व कर पाएँ, यानी कि ये सिर्फ और सिर्फ आप अनइंस्टॉल कर दें और ऑफिशियल व्हाट्सअप जो है वो प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लें, आपकी problem ये बिल्कुल ही सॉल्व हो जाएगी। और आपने थर्ड पार्टी या कोई भी चीज़ आपने जो है वो अदर ऐप का यूज़ नहीं करना इसमें whatsapp status लगाने के लिए।
बाकी आपने डायरेक्ट जो है वो यहाँ पर व्हाट्सअप पे चले जाएंगे और जाने के बाद वहाँ पर आप स्टेटस लगा दें, आपको कोई problem नहीं देखने को मिलेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।